दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके चैनल में जिसका नाम है Dili Job. दोस्तों थंबनेल देखकर आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा जो आज की वीडियो है वो है सीबीटी एग्ज़ाम को लेकर के। और सीबीटी एग्ज़ाम क्या होता है, एक्चुअली में क्या है, आजकल जितने भी एग्ज़ाम होते हैं वो कंप्यूटर पर होते हैं और जो कंप्यूटर पर एग्ज़ाम जितने भी होते हैं उन्हीं को सीबीटी बेस्ड टेस्ट। तो जो लोग नए हैं, जो लोग फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम देना जा रहे हैं या फिर एग्ज़ाम देने के लिए उन्होंने फॉर्म भरा हुआ है, उन सभी को बता दें कि सीबीटी एग्ज़ाम में जब वो जाएंगे, यानी कि कंप्यूटर पर जो एग्ज़ाम होगा उसको जब देंगे तो नर्वस ना हो। ऑप्शंस किस तरीके के आते हैं, क्या-क्या उसमें ऑप्शंस होते हैं, वो सारी चीज़ें आपको बता देंगे इस वीडियो में। और इसके अंदर किस तरीके के ऑप्शंस होते हैं, कौन से ऑप्शंस आपको सेलेक्ट करने हैं, कौन से ऑप्शंस आपको स्किप करने हैं, या कौन से ऑप्शंस आपको ऐसा लग रहा है कि क्वेश्चन डाउटफुल है, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगी। ठीक है दोस्तों, बहुत से स्टूडेंटों को क्या होता है कि पता नहीं होता है कि सीबीटी एग्ज़ाम में एक्चुअल में होता क्या है और किस तरीके से उसको एग्ज़ाम को दिया जाता है, माउस कैसे चलाया जाता है या फिर उसमें कीबोर्ड के माध्यम से काम होता है। तो आप सभी को बता दें कि नॉर्मली कंप्यूटर एक टेस्ट होता है जिसमें आपको पूरा सेट दिया जाता है, पर्सनल एक कंप्यूटर दिया जाता है, एक आईडी पासवर्ड दिया जाता है और आपको उसमें रजिस्ट्रेशन करने के बाद एक रोल नंबर से लॉगिन करना पड़ता है। लॉगिन करने के बाद कुछ क्वेश्चंस होते हैं, वो क्वेश्चंस किस तरीके के होते हैं वो भी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो वीडियो में चलते हैं आगे, कंप्यूटर पर और भी चीज़ें बताएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको इस तरीके की नॉलेजेबल वीडियो टाइम से मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और ध्यान से देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप ज़रूर देखिएगा। वीडियो लंबी ज़रूर हो सकती है लेकिन अगर आप वीडियो को देखेंगे तो वादा है आप सीबीटी एग्ज़ाम केयरफुली देख सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं और बिल्कुल भी नर्वस नहीं होंगे। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ।
तो दोस्तों आ गए हैं हम कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और आपको इस सामने देखिए दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर काफ़ी सारे सर्वर हैं। ये एक मॉक टेस्ट के सर्वर हैं। तो हम किसी एक पर ओपन करेंगे और यहाँ पर देखिए टेक मॉक टेस्ट ऑनलाइन लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं। ये सिर्फ एक प्रैक्टिस के लिए है। तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपको अभी पता होगा cuet के एग्ज़ाम चल रहे हैं जो कि 2022 और 23, तो 2022 तो हो चुका है, हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे 2023। ये सिर्फ एक मॉक टेस्ट है, आपका एग्ज़ाम कोई भी हो।
सीबीटी का सबका प्रोसेस लगभग एक ही होता है, बस एग्ज़ाम में जो क्राइटेरिया है, जो लैंग्वेज चूज़ करनी होती है या फिर जो ऑप्शंस आते हैं, यही बस सबके अलग अलग होते हैं। आपका एग्ज़ाम जो भी हो, आप उसके अकॉर्डिंग अपनी लैंग्वेज को और अपने ये सारे ऑप्शन सब्जेक्ट वगैरह को चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद स्टार्ट मॉक टेस्ट पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके की स्क्रीन आ जाएगी, जहां पर देखिए काफ़ी सारे कलर आपको दिखाई दे रहे होंगे और साथ ही साथ आपका जो सब्जेक्ट आपने चूज़ किया है वो सब्जेक्ट भी होगा। और इस नोटिफिकेशन को, इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज़ इसके नीचे डिक्लेरेशन दे रखी है, आपको इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर ऊपर ऑप्शन भी दे रखे हैं कि आपको कौन से क्वेश्चंस हैं जो अटैम्प्ट करने हैं और कौन से ऑप्शंस हैं जो आप अटैम्प्ट नहीं करेंगे तो कौन सा कलर आ जाएगा। कलर में इसलिए डिफाइन किया है ताकि आपको समझने में कोई परेशानी ना हो, किसी तरीके की दिक्कत ना आए। वीडियो में आगे मैं बताऊंगा कौन से कलर का क्या महत्व है और किस तरीके से होता है। तो चलते हैं आगे। तो देखिए हम आ गए हैं क्वेश्चंस की तरफ। यहाँ पर आपको राइट साइड में क्वेश्चन की नंबर दिख रहे होंगे एक से पचास तक। यहाँ पर नीचे देखिए आपका कई सारे कलर भी दे रखे हैं, green colour, red colour, maroon colour और वाइट कलर। और यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपके क्वेश्चंस दे रखे हैं, क्वेश्चन नंबर वन। इस तरीके से आपके लगभग पचास क्वेश्चन हैं और अलग अलग एग्ज़ामों में अलग अलग क्वेश्चंस होते हैं। ये सिर्फ एक प्रैक्टिस के तौर पर, एक सिर्फ आपको एग्जाम्पल के तौर पर ये मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को करना है और कैसे आपको पता चलेगा कि कौन से आपने क्वेश्चंस किए हैं और कौन से नहीं किए। तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चंस है, इस क्वेश्चन को आप केयरफुली पढ़ लेंगे और आपके नीचे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं कॉलम में ए बी सी डी, इन चार में से कोई ना कोई एक ऑप्शन होगा जो सही होगा। तो आपको जो भी ठीक लगे, आपने अगर पढ़ाई करी हुई है और आपको लगता है कि ये एकदम सटीक क्वेश्चन है, इसका आंसर एकदम सटीक है, तो आप बेफिक्र होकर उस पर टिक कीजिए। और टिक करने के बाद नीचे देखिए कई सारे ऑप्शंस हैं जहां पर सेव एंड कंटिन्यू लिखा है, क्लियर लिखा है, सेव एंड मार्क लिखा है और मार्क एंड रिव्यू लिखा है। और राइट साइड में आपको दिख रहे होंगे यहाँ पर कई सारे। तो मैं आपको एक क्वेश्चन को सेव करके दिखाता हूँ कि एक क्वेश्चन किस तरीके से एक्सेप्ट होगा। देखिए यहाँ पर मैंने पहला क्वेश्चन सेव किया तो आपका पहले नंबर पे यहाँ पर ग्रीन कलर शो हो गया और ग्रीन कलर में ये भी शो हो रहा है कि नीचे दिए गए आंसर में कितने क्वेश्चंस आपने सेलेक्ट कर लिए हैं, यानी कि कितने क्वेश्चन कर लिए हैं। तो अभी आपने 50 में से एक क्वेश्चन कर लिया है तो यहाँ पर ग्रीन मार्क्स आ गया है। उसके बाद देखिए नीचे लिखा हुआ है mark for review and next, आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको बैगनी कलर का यानी कि वायलेट कलर का एक निशान दिख जाएगा, जिससे आपको ये पता चल रहा है कि आपने अभी इस क्वेश्चन को सिर्फ रिव्यू किया है, इस क्वेश्चन का सही जवाब नहीं दिया है, ये डाउटफुल है। ठीक है, तो आप इस तरीके से कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से देख सकते हैं कि आपने कौन सा क्वेश्चन अटैम्प्ट किया है या कौन सा क्वेश्चन को आपने रिव्यू के लिए रखा हुआ है, यानी कि बाद में जब आपको समय मिलेगा तो आप उसको क्लियर कर सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, आई होप सो यहाँ तक समझ में चीज़ें आ गई होगी। अगर आपको कोई भी चीज़ें इसमें डाउट लगे तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। जो बच्चे न्यू हैं, जिन बच्चों को पता नहीं है, फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम देने जा रहे हैं सीबीटी का, सीबीटी मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो कि कंप्यूटर पर होता है और बहुत से बच्चों को कंप्यूटर की नॉलेज नहीं होती है, यानी कि वैसे नॉलेज तो है एग्ज़ाम की लेकिन कंप्यूटर पर टेस्ट देने की कोई हैबिट नहीं होती, तो उन्हीं के लिए ये मॉक टेस्ट है। आप प्रैक्टिस करके जाइएगा और कोई भी डाउट आपको होता है तो आप बेझिझक यहाँ पर पूछ सकते हैं। ये जो Dili Job का चैनल बनाया गया है आप ही लोगों की सेवा के लिए है। आप ही लोग इसको हमें बता सकते हैं कि आपको कोई भी चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। तो दोस्तों यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर मेरे ख्याल से आपको हो गई होंगी और अगर नहीं हुई हैं तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो स्क्रीन यहीं पर ख़त्म होती है और ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ ही गई होंगी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कंप्यूटर स्क्रीन पर मैंने सारी चीज़ें आपको क्लियरली बता दी हैं, समझा दी हैं और I hope I hope so आप सभी को ये सारी चीज़ें समझ में भी आ गई होंगी। अगर आपका अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और आपको उसका रिप्लाई भी मिल जाएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही हम लेटेस्ट कोई वीडियो डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।